हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वांडा विजन के बारे में। वांडा विजन का ट्रेलर हमें सुबह सुबह जल्दी से देखने को मिला है और काफ़ी सही ट्रेलर है। इसमें बहुत ही कम बातें दिखाई गई हैं, बहुत ही सारी स्टोरी को छुपाने की कोशिश अच्छे से की गई है। और ये वांडा विजन की एक टीवी सीरीज़ होने वाली है जो कि हॉटस्टार पर और डिज्नी प्लस में हमें जल्द ही देखने को मिलेगी। अभी कुछ बताया नहीं ऑफिशियल की कब आने वाली है, बस ये लिखा है कि कमिंग सून है, तो जल्दी से जल्दी हमें ये टीवी सीरीज़ देखने को मिलेगी। अब हम बात करने वाले हैं इसकी स्टोरी के बारे में। अगर बात करें स्टोरी की तो स्टोरी में हमें वांडा और विजन का एक अच्छी सी लव स्टोरी देखने को मिल रही है। दोनों प्यार से आराम से रह रहे हैं, जैसे एवेंजर में बताया गया था कि वो अलग रहने जा रहे हैं और एक अपनी अलग ही दुनिया में रहेंगे, आराम से रहेंगे, तो वो इस मूवी के अंदर भी ऐसा ही कुछ करते दिख रहे हैं। लेकिन अगर ये एक लव स्टोरी होगी तो कौन ही देखेगा, क्योंकि ये मार्वल की टीवी सीरीज़ है तो इसमें एक्शन धमाल सब होना चाहिए और साइंस फिक्शन भी होना चाहिए। तो हाँ जी, इसमें ऐसा सब आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये सब वांडा का विज़न है, ये कुछ रियलिटी नहीं है और अलग-अलग विलन भी इसके अंदर ऐसे ही आते रहेंगे, क्योंकि ये पूरी दुनिया सिर्फ और सिर्फ वांडा के विज़न में बनाई गई है। तो हो सकता है कि विज़न भी असली ना हो, ना ही कुछ भी इसमें से असली हो, क्योंकि इसमें हमें अलग-अलग टाइप की चीज़ें फटाफट से देखने को मिली है। जैसे हमें कभी वांडा और विज़न सेवेंटीज़ के कपड़ों में दिखते हैं, कभी एटीज़ के, कभी लेट नाइन्टीज़ के, तो अलग-अलग कपड़ों में देखने को मिल रहे हैं। तो इसे लग रहा है कि जो टाइम है वो बहुत जल्दी से बीत रहा है और ये हमें शो के अंदर भी देखने को मिलेगा। अलग-अलग टाइप के टाइम के अंदर ये कुछ ना कुछ करते दिखेंगे और साथ-साथ वांडा अपने विज़न से ही चीज़ों को बदलती भी दिख रही है। वांडा 70 से 80s में एक चुटकी बजाते ही चली जाती है और उनके बच्चे भी होंगे इसके अंदर, जैसा कि हमें देखने को मिल रहा है, कुछ कुछ इशारे मिल रहे हैं जैसे हमें पता चल रहा है। बाकी ये टीवी सीरीज़ बिलोंग करती है मार्वल से, तो कुछ तो धमाल और कुछ अच्छा होने ही वाला है। हो सकता है ये फ़नी और थोड़ी सी एक्शन भरी हो, क्योंकि ये टीवी पे आने वाली है, तो हो सकता है थोड़ी बहुत लो बजट की हो या थोड़ा लो लेवल हो उसका, लेकिन फिर भी क्योंकि वांडा विजन है, एवेंजर से जुड़ चुके हैं, मार्वल से जुड़े हुए कैरेक्टर है, तो हमें बहुत ज़्यादा मज़ा तो आने ही वाला है। बाकी ये सारी चीज़ें हमें देखने में पता चलेगी कि कैसी होती है ये टीवी सीरीज़। ट्रेलर देख के एक बात तो साफ हो गई है, जैसा कि हमने देखा था एवेंजर 2 के अंदर आयरन मैन से लेके हल्क को वांडा अलग-अलग विजन्स दिखाती है, तो इस टीवी सीरीज़ में भी सिर्फ ये ही होने वाला है, ऐसा इसके ट्रेलर को देख के लग रहा है, इसके फर्स्ट लुक को देख के लग रहा है। बाकी क्या होने वाला है अगर आपको पता है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। बाकी हो सकता है हम गलत भी हो, हो सकता है कुछ अलग हो जाए, उसके लिए हमें इस टीवी सीरीज़ का इंतज़ार करना पड़ेगा। तो क्या मार्वल टीवी पे भी वही सिनेमा वाला धमाल मचा पाएगा? वैसे मार्वल का डेयरडेविल काफ़ी अच्छा शो है। और जाते जाते एक और बात, हमें जल्दी लोकी का और फॉल्कन का भी ट्रेलर देखने को मिलने वाला है, क्योंकि इन दोनों की भी एक छोटी सी अच्छी सी टीवी सीरीज जल्दी हॉटस्टार पे और डिज्नी प्लस पे आने वाली है। तो चलते हैं, मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में, और आप कमेंट के द्वारा अपने जो भी बातें हैं वो बताना मत भूलिएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।